बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear viewers, this is sirsaud and you are watching my YouTube channel Saud Solutions. आज के वीडियो लेक्चर में मैं आपके लिए लेकर आया हूं sequel part solution of model paper second year mathematics Karachi board. इसका section B short answer questions हम सॉल्व कर रहे हैं और इसका सब सेक्शन है आपके पास कैलकुलस। आज हम क्वेश्चन नंबर फोर के फोर्थ पार्ट के ए पार्ट को सॉल्व करेंगे। फोर्थ पार्ट में कह रहा है find derivative d y upon d x मालूम करें। आपके पास ए पार्ट में जो आपको फंक्शन दिया है वो ये दिया है x cube plus y cube is equal to three a x y. सबसे पहले मैं यहां पर सोल्यूशन की हेडिंग डाल रहा हूं और सवाल को कॉपी पेस्ट कर लेता हूं और इसके बाद हम पहचान करते हैं कि ये सवाल हमसे किस एक्सरसाइज और किस टॉपिक का पूछा गया है। तो ये है आपके पास इम्प्लिसिट फंक्शन और एक्सरसाइज है 4.3। इम्प्लिसिट फंक्शन एक ऐसा फंक्शन होता है जिसमें एक्स और वाई वेरिएबल्स की वैल्यूज इस तरीके से मिक्स्ड होती हैं कि सिंगल वाई को एक तरफ करना नामुमकिन सा काम होता है। तो फिर हम इसकी डिफ्रेंसिएशन कैसे करते हैं, अब आप देखिए। सबसे पहले मैं ये काम कर रहा हूं कि थ्री ए एक्स वाई ये पॉजिटिव टर्म लिखी हुई है, अगर मैं इस तरफ शिफ्ट करता हूं तो माइनस का हो जाएगा और वहां पे क्या बचेगा, जीरो बचेगा। आपने यहां पर लिखा x cube plus y cube minus three a x y is equal to zero. अब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स के लिहाज से। लिखें differentiate with respect to x, operator लगाएंगे, एक दो तीन टर्म से तीनों के लिए डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। D over d x x cube plus d over d x y cube minus three a coefficient है, इसको बाहर निकाल लीजिए और डी ओवर डी एक्स ये आपका ऑपरेटर होगा, एक्स वाई प्रोडक्ट टर्म है इज इक्वल टू जीरो। अब इसको डिफ्रेंशिएट करें, एक्स के लिहाज से ऑपरेटर है और एक्स की टर्म मौजूद है, कोई मसला नहीं होगा। एक्स क्यूब का डेरिवेटिव क्या होगा, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस x के लिहाज से ऑपरेटर है मगर टर्म है y की, तो y को x की तरह डिफ्रेंशिएट कर दें। Y क्यूब का क्या होगा, थ्री वाई स्क्वायर, मगर आपको अब बैलेंस करना पड़ेगा dy over d x से, माइनस थ्री ऑफ ए, ये करली ब्रैकेट लगाई मैंने। यहां पे दो टर्म्स मल्टीप्लाई हो रही है, प्रोडक्ट हो रही है, प्रोडक्ट रूल लगेगा u into we का। पहली टर्म को x को u लेंगे और सेकंड टर्म y को v सपोज करेंगे, तो इसको आप फॉर्मूले से ब्रेक करें। पहले लिखूंगा x, डिफ्रेंशिएट करूंगा मैं y को, प्लस y लिखा, डिफ्रेंशिएट किया मैंने x को, is equal to zero. Zero को डिफ्रेंशिएट करने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि जीरो का डेरिवेटिव क्या होगा, जीरो ही होगा, तो उसको मैंने ऐसे लिख दिया जीरो के बराबर। यहां तक इसको नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद एक चीज और है, यहां पे गौर से देखें तो थ्री इसके साथ है, थ्री यहां पे भी है और थ्री यहां पे भी है। तो अगर मैं पूरी इस इक्वेशन को थ्री से डिवाइड कर दूं तो थ्री यहां से कैंसिल आउट हो जाएगा और मुझे सिंप्लीफिकेशन करने में आसानी होगी। तो मैं अब यहां पे इन द नेक्स्ट स्टेप ये कर रहा हूं कि divide both side by three, इस पूरी इक्वेशन को थ्री से डिवाइड कर दूंगा मैं। अब अगर मैं थ्री से डिवाइड करूंगा तो ये थ्री कैंसिल आउट हो गया, क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर। तो यहां पे लिखता हूं मैं एक्स स्क्वायर प्लस, जब इस वाली टर्म को मैंने थ्री से डिवाइड किया तो क्या बचेगा, y square d y upon d x. तो यहां लिखूंगा मैं y square d y over d x minus three a वाली टर्म है, तो जब इसको डिवाइड किया थ्री से, थ्री से थ्री कैंसिल, माइनस ए बचेगा, करली ब्रैकेट। अब इसको सिंप्लीफाई करें, एक्स तो ऐसे ही रहेगा, y को x के लिहाज से डिफरेंशिएट करेंगे तो dy upon d x बन जाएगा, तो यहां लिखेंगे हम dy over d x, फिर प्लस y है और x का डेरिवेटिव x ऑपरेटर के लिहाज से हमेशा वन होता है, तो यहां पे लिखेंगे हम one, curly bracket close is equal to zero. अब मैं इस साइड का रिमूव कर रहा हूं।
अब हम ये काम करते हैं कि इस माइनस ए को इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करके ओपन कर दूंगा, तो क्या बनेगा, x square plus y square d y over d x minus a x d y over d x minus plus minus a को वाई से मल्टीप्लाई किया, a y is equal to zero. अब मुझे मालूम क्या करना है, मुझे मालूम करना है d y upon d x. तो यहाँ पर इस टर्म में d y upon d x है और यहाँ पे है, तो मैं इसको यहीं रखता हूँ, y square d y over d x minus a x d y over d x is equal to, ये माइनस ए वाई की टर्म है, जब उधर शिफ्ट करूंगा तो क्या बन जाएगी, प्लस का ए वाई बन जाएगा। इसके बाद ये प्लस का एक्स स्क्वायर है, उधर शिफ्ट करूंगा तो माइनस का एक्स स्क्वायर बन जाएगा। इसके बाद हम इसको फर्दर मोर सिंप्लीफाई करते हैं। यहां से d y upon d x common निकालूंगा, y square minus a of x is equal to a y minus x square. मुझे चाहिए d y upon d x का आंसर। ये ब्रैकेट यहां पे मल्टीप्लाई कर रही है, इधर जाके डिवाइड करेगी, तो इसका फाइनल रिजल्ट हो जाएगा d y over d x is equal to a y minus x square divided by y square minus का ए एक्स। ये आपका final d y upon d x derivative का आंसर होगा। इसको नोट डाउन कर लीजिए। और इसके साथ ही स्टूडेंट्स हम अपना आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर एंड करते हैं। नए सवालात के सलूशन को जानने के लिए देखते रहिएगा Saud Solutions. इसको सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।